Hello friends, मैं Dr Shivam Upadhyay अपने YouTube channel the homeopathic world में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मैं फिर आपके साथ जुड़ गया हूं एक नई वीडियो लेकर। इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा एक ऐसी बीमारी के बारे में, या यूं कहें वो बीमारी तो नहीं है लेकिन बहुत ही ज़्यादा आजकल देखने को मिल रही है। दोस्तों, मोस्ट ऑफ the time ये बीमारी नहीं होती है, लेकिन कभी-कभी ये बीमारी बन जाती है। दोस्तों, ये कंडीशन है ERECTILE DYSFUNCTION की। फ्रेंड्स, ERECTILE DYSFUNCTION क्या होता है, क्या Causes होते हैं, क्या सिम्टम देखने को मिलता है इसके अंदर, क्या पॉसिबल होम्योपैथिक मेडिसिन है, और दोस्तों क्या हम कर सकते हैं जिससे इससे हम बचे रहें, क्या प्रिकॉशन मैनेजमेंट हम इसके साथ कर सकते हैं और इसको हम अपने शरीर से दूर रख सकते हैं। दोस्तों, साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि मैं अपने क्लिनिक में अपने पेशेंट्स को क्या प्रिस्क्राइब करता हूं मेडिसिन, जिससे मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अब शुरू करते हैं। दोस्तों, ERECTILE DYSFUNCTION पुरुषों में एक ऐसी कंडीशन है जब उनके लिंग में तनाव नहीं आता है, इरेक्शन नहीं होता है, जिससे वो अपने सेक्स लाइफ को एंजॉय कर सकें, अपने फीमेल पार्टनर को सेटिस्फाई कर सकें। तो दोस्तों, इसी कंडीशन को हम ERECTILE DYSFUNCTION कहते हैं। दोस्तों, आजकल इसकी समस्या बहुत ही ज़्यादा लोगों के बीच देखने को मिल रही है। पहले तो इससे ज़्यादातर ओल्ड एज के लोग परेशान हुआ करते थे, लेकिन आजकल यंग बॉयज़ या यंग मेंस में भी ऐसी दिक्कत देखने को मिल रही है। फ्रेंड्स, ज़्यादातर केसेस में ये साइकोजेनिक ही होता है। दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि जो हम अपने दिमाग में सोचते हैं उसको हम अपने डेली लाइफ में लेने लगते हैं। जैसे कि जो यंग बॉयज़ होते हैं वो ओवर मैस्टरबेशन के शिकार हो जाते हैं और गिल्ट में हो जाते हैं कि मैं ये गलत कर रहा हूँ, क्या है, ऐसा करने से हमको ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो उसी की वजह से वो डिप्रेस रहते हैं और उसी की वजह से उनके हार्मोन लेवल पे इफेक्ट पड़ने लगता है, उनकी दिनचर्या उसी हिसाब से हो जाती है, वो हमेशा डिप्रेशन में रहने लगते हैं। दोस्तों, उनको परफॉर्मेंस एंग्जाइटी वगैरह हो सकती है। तो इस वजह से यंग मेंस में ऐसा देखने को मिल रहा है, लेकिन ऐसा कोई बीमारी उनमें देखी नहीं जाती है ओरिजिनल बेसिस पे। दोस्तों, बात करें अगर ओल्ड एज की, ओल्ड एज में जाते जाते hormone level, testosterone level down होने लगता है और नसों में कोलेस्ट्रॉल वगैरह डिपॉजिट होने लगता है, ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाते हैं, जिसमें नस में ब्लड का फ्लो नहीं हो पाता। दोस्तों, इसी की वजह से ऐसा ज़्यादातर देखा जाता है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं Causes के ऊपर, क्या Causes इसमें देखे जा सकते हैं जिसकी वजह से आपको ERECTILE DYSFUNCTION की समस्या देखने को मिल सकती है। फ्रेंड्स, मैंने बताया आपको ज़्यादातर केसेस में साइकोलॉजिकल कॉज हो सकते हैं, जैसे कि वर्क स्ट्रेस, रिलेशनशिप स्ट्रेस, या आप बहुत ज़्यादा नींद नहीं कायदे से ले पा रहे हैं उसकी वजह से ऐसी दिक्कत है। हमारा वर्क लाइफस्टाइल हो गया, सीडेंटरी लाइफस्टाइल हो गया, इसकी वजह से ऐसा देखने को मिल रहा है। दोस्तों अगर आपने बहुत ही ज़्यादा बैड हैबिट्स अपना रखी है उसकी वजह से आपको गिल्ट होती है, उसकी वजह से ऐसा देखा जा सकता है। अगर आपका एज हो गया है, अगर आपको कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज है, आपको डायबिटीज़ है, आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है, तो दोस्तों आपको ऐसी समस्या देखने को मिल सकती है। फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करें अगर हम, तो अगर आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल इंटेक करते हैं तो अल्कोहल इंटेक करने वाले पर्सन्स में भी ऐसी समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग के वजह से भी ऐसा देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट दोस्तों बात करें कॉज के बारे में, तो दोस्तों हार्मोन्स बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है इसको। इसमें से मेनली जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है, अगर उसकी कमी होती है तो आपको ऐसा देखने को मिलता है। नेक्स्ट दोस्तों बात करें, अगर आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल का मात्रा ज़्यादा है, आपके ट्राइग्लिसराइड्स वगैरह बढ़े रहते हैं, कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा रहता है, तो ये आपके नसों में जाके ब्लॉक करता है और नस में ब्लड फ्लो कायदे से नहीं हो पाती है, इसकी वजह से भी ऐसा ERECTILE DYSFUNCTION की समस्या देखने को मिल सकती है। दोस्तों अगर बहुत ज़्यादा आप ओबेस हैं, बहुत ही ज़्यादा मोटे हैं, ओवरवेटेड हैं, तो भी आपको ऐसी समस्या देखने को मिल सकती है। दोस्तों नेक्स्ट कॉज की बात करें तो अगर आपको इंजरी हुई है तो भी आपको ऐसी समस्या देखने को मिल सकती है। चाहे हम बात करें पिनाइल इंजरी की या फिर बात करें कहीं भी पूरे शरीर में इंजरी। अगर शरीर में इंजरी होती है तो कभी-कभी नर्व डैमेज हो जाते हैं, जिससे सिग्नल्स प्रॉपर नहीं पहुंचते। जैसे हम दो कोई चीज़ देख रहे हैं या हम फैंटेसीज हमारे दिमाग में चल रही हैं, ब्रेन से सिग्नल नहीं पहुंच पाता पेनिस तक, जिससे की वजह से ब्लड फ्लो कायदे से नहीं हो पाती है। तो और कॉज की बात करें तो अगर आपका इम्यून सिस्टम वीक होता है, आप बहुत ज़्यादा कमज़ोर होते हैं, तो उसकी वजह से भी ऐसा आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों ये तो थे कुछ Causes जिसकी वजह से ज़्यादातर मामले देखे जाते हैं ERECTILE DYSFUNCTION के। दोस्तों अब बात कर लेते हैं Symptoms के ऊपर, क्या Symptoms देखने को मिलेगा ERECTILE DYSFUNCTION के अंदर उसके पेशेंट्स में। दोस्तों जैसा कि नाम सजेस्ट करता है ERECTILE DYSFUNCTION यानी डिसफंक्शनिंग है एरेक्शन की, पेनिस के इरेक्शन में कोई समस्या है, या तो वो समय से पहले डाउन हो जाता है या तो इरेक्ट ही नहीं हो पाता है। दोस्तों जिससे आपको पेनिट्रेशन में दिक्कत आती है, आप अपने फीमेल पार्टनर को सेटिस्फाई नहीं कर पाते हैं। दोस्तों इसके साथ आपको लॉस ऑफ सेक्सुअल डिजायर की भी समस्या देखने को मिल सकती है। इसमें लॉस ऑफ लिबिडो हो सकता है, आपको इनफर्टिलिटी की समस्या हो सकती है, premature ejaculation भी साथ में हो सकता है। दोस्तों ये तो थे कुछ Symptoms जो कि ERECTILE DYSFUNCTION के साथ देखे जा सकते हैं उसके पेशेंट्स में। दोस्तों अब बात कर लेते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के ऊपर, क्या होम्योपैथिक की मेडिसिन हैं जो कि बहुत ही अच्छा काम करती हैं ERECTILE DYSFUNCTION के अंदर।
दोस्तों, इसमें बहुत ही अच्छी जो मेडिसिन हैं वो हैं Agnus castus, selenium, lycopodium, caladium, acid phos, damiana, onosmodium, yohimbinum etcetera. दोस्तों, ये सब मेडिसिन बहुत ही अच्छा काम करती है ERECTILE DYSFUNCTION के अंदर। दोस्तों, कोई भी मेडिसिन लेने से पहले आप एक बार ही अपने यूरोलॉजिस्ट या एंड्रोलॉजिस्ट से जाके ज़रूर मिलें और अपने होम्योपैथ से ज़रूर कंसल्ट कर लें, फिर ही कोई मेडिसिन लें। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं प्रिकॉशन और मैनेजमेंट के ऊपर, हम क्या करें और क्या ना करें ERECTILE DYSFUNCTION के अंदर। दोस्तों, सबसे पहले तो हमें अपनी डाइट सुधारनी है। डाइट में हमें बैलेंस डाइट लेना है, हमें अल्कोहल वगैरह नहीं लेना है, स्मोकिंग एकदम छोड़ देनी है। हमें सुबह शाम आधा से एक घंटे वॉकिंग करना है सुबह में, और शाम में भी एक घंटे लगभग वॉकिंग करना है। दोस्तों, रिसर्च बताता है कि वॉकिंग से ERECTILE DYSFUNCTION की समस्या धीरे धीरे सॉर्ट आउट होती है। दोस्तों, अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा है तो आप अपना वेट मैनेज कीजिए। अगर आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल वगैरह की मात्रा ज़्यादा बढ़ी रहती है तो आप कोलेस्ट्रॉल को मैनेज कीजिए। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो अपने शुगर लेवल को मेंटेन करके रखिए, H B A one C maintain रखिए। साथ ही साथ अगर आपको हाइपरटेंशन या हाइपोटेंशन की समस्या है तो आप उसकी भी मेडिसिन साथ ही साथ लीजिए और अपने आप को मेंटेन रखिए। दोस्तों, इसके साथ ही साथ आपको अगर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, चाहे वो स्ट्रेस किसी भी तरीके से हो, तो आपको स्ट्रेस क्विट करना है। आपको रेड मीट वगैरह नहीं खाना है। दोस्तों, आपको हरी पत्तेदार सब्जियां खानी हैं जिसमें बहुत ही ज़्यादा नाइट्रिक एसिड वगैरह होता है, जो कि इरेक्शन में बहुत ही अच्छा काम करता है। दोस्तों, हमें डार्क चॉकलेट खा सकते हैं हम, ये भी बहुत अच्छा काम करता है ERECTILE DYSFUNCTION के अंदर। हमें दही का सेवन करना चाहिए दोस्तों, ये भी अच्छा होता है, इसमें प्रोबायोटिक्स होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं हमारे शरीर में इरेक्शन के लिए। दोस्तों, इसमें हम कुछ प्राणायाम और आसन का सहारा ले सकते हैं जिससे हमें ज़बरदस्त रिजल्ट देखने को मिल सकता है ERECTILE DYSFUNCTION के अंदर। दोस्तों, हमें धनुरासन, भद्रासन, मत्स्यासन, मलासन और सेतुबंधासन वगैरह करना चाहिए। साथ ही साथ हमें कपालभाति प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम करना चाहिए जिससे हमारे स्ट्रेस लेवल कम रहे और हमारे शरीर से स्ट्रेस दूर रहे। दोस्तों, अगर ये सब हम योगा प्राणायाम करेंगे तो हमारे शरीर में एक पॉजिटिव एनर्जी आएगी और हम बहुत ही जल्दी ठीक होंगे ERECTILE DYSFUNCTION से और हमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील होगा और समस्या दूर होगी। दोस्तों, मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ वो मेडिसिन के बारे में जो मैं अपने क्लिनिक में प्रिस्क्राइब करता हूँ, जिससे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है ERECTILE DYSFUNCTION के पेशेंट्स में। दोस्तों, अपनी पहली मेडिसिन है Agnus castus 30 potency. Friends, Agnus castus हमें लेना है डायरेक्ट जुबान पे 2 से 5 बूंद सुबह दोपहर शाम। फ्रेंड्स, अपनी जो अगली मेडिसिन है वो है कैलेडियम 30। कैलेडियम 30 भी हमें जुबान पे लेना है सुबह दोपहर शाम 2 से 5 बूंद।
दोस्तों, अपनी तीसरी मेडिसिन है लाइकोपोडियम वन एम। इसका हमें सेवन करना है केवल केवल सुबह दो से पाँच बूंद खाली पेट सुबह हमें इसे लेना है ज़ुबान पे। दोस्तों, अपनी जो अगली दवा है वो है योहिम्बिनम थ्री एक्स। इसकी हमें दो गोली सुबह, दो गोली दोपहर, दो गोली शाम में लेनी है। दोस्तों, अपनी अगली मेडिसिन है वो है ओनासमोडियम सीएम पोटेंसी। दोस्तों, ओनासमोडियम हमें केवल महीने में एक खुराक लेनी है, ज़ुबान पे डायरेक्ट दो से पाँच बूंद, केवल महीने में एक बार, बाकी दिन हमें इसे नहीं छूना है, नहीं लेना है। फ्रेंड्स, अगर हम ऐसा ये सब मेडिसिन लेते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है ERECTILE DYSFUNCTION के अंदर। और साथ ही साथ मैंने जो बताया आपको प्रिकॉशन और मैनेजमेंट, अगर आप ऐसा करते हैं तो बिल्कुल ही आप मान के चलिए कि आप जड़ से ठीक हो जाएगी आपकी समस्या और आप बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, फिर मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।